नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत। मित्रों, हमने पिछले कई वीडियोज में तमिलनाडु राज्य के नागपट्टिनम, पेरम्बलूर और अरियालूर जिले में मिली बुद्ध प्रतिमाओं के बारे में सीखा है। इसी तरह तमिलनाडु जिले में तिरुवरूर नामक एक जिला है। इस जिले में बौद्ध संस्कृति के कई अवशेष हैं और मूर्तियां भी मिली हैं। यहाँ नौवीं और ग्यारहवीं सदी की कई ग्रेनाइट पत्थर की मूर्तियां मिली हैं। तारा की तेरहवीं शताब्दी की मूर्ति नन्नीलम तालुका के किरनूर गांव में पाई जाती है। तिरुवरूर जिले के कोडावसल तालुका के सेलूर गांव में धातु बुद्ध की मूर्तियां, छोटे पत्थर की मूर्तियां और बोधिसत्व की मूर्तियां मिली है। तमिलनाडु के तिरुवरूर जिले से 19 किलोमीटर दूरी में एक रेलवे स्टेशन है जिसे तिरुनेली कावल कहा जाता है। पास की एक झील के पास पीपल के पेड़ के नीचे एक काले पत्थर की बुद्ध प्रतिमा है। वो मूर्ति चार फीट छह इंच लंबी है। यह मूर्ति नौवीं दसवीं शताब्दी की है और वह एक झील की मिट्टी में पड़ी मिली थी और लोग पीढ़ियों से इस पर कपड़े धोते रहे हैं। लेकिन किसी कारणवश जब पत्थर को बाहर निकाला गया तो पता चला कि यह मूर्ति है। फिर इसे पीपल के पेड़ के नीचे स्थापित किया गया। इस बुद्ध प्रतिमा की गर्मी टूट गई है। बहुत कम लोग जानते हैं कि यह बुद्ध की मूर्ति है, लेकिन उन्हें नहीं पता कि उस मूर्ति का क्या करना है और इस मूर्ति का क्या महत्व है। 2018 में यहाँ गजा नाम का तूफान आया था। फिर कई बड़े पेड़ उखड़ गए। सौभाग्य से मूर्ति या पेड़ को कुछ नहीं हुआ। आसपास रहने वाले लोग जानते हैं कि यह बुद्ध की मूर्ति है, इसलिए त्योहार के दिन वे बुद्ध को श्रद्धांजलि देते और मिठाई चढ़ाते हैं। तमिलनाडु में उच्च साक्षरता के दर के बावजूद कई लोगों ने धार्मिक पाखंड की पागोटे को सिर पर बांधा हुआ है, इसलिए जहां कभी भी बुद्ध की मूर्तियां मिली है, गांव में बुद्ध के प्रति जागरूकता बिल्कुल नहीं दिखाई दी है। दरअसल हजारों साल पहले यही इलाका बौद्ध संस्कृति से सजा हुआ था। यहाँ कई विहार होंगे, भिक्खु सुत्त का पाठ किया जाता रहा होगा, त्रिपिटक का अध्ययन किया जाता होगा। दक्षिण भारत में धम्म को इतना नुकसान क्यों हुआ, यह सोचकर अफसोस होता है। मित्रों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। इसी के साथ नए वाले चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। ज्वाइन बटन के जरिए चैनल के सदस्य जरूर बने। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमो बुद्धाय, जय भीम।